राजस्थान में कांग्रेस पार्टी की तगड़ी हार के बाद हर किसी का मानना था कि sachin pilot खामोश बैठ जाएंगे, लेकिन ऐसा बिल्कुल नजर नहीं आ रहा। उन्होंने भजनलाल सरकार के खिलाफ मोर्चाबंदी पहले से ही करना शुरू कर दिया है। जी हां, जहां एक तरफ युवाओं को रोजगार ना मिलने पर sachin pilot नाराज हैं और लगातार कई ऐसे धरने प्रदर्शन में शामिल हो रहे हैं जहां से भाजपा को घेरा जा रहा है, तो वहीं दूसरी तरफ उन्होंने भजनलाल सरकार पर जमकर हमला बोला। पायलट ने कहा कि सरकार को गवर्नर के संबोधन का इस्तेमाल करना चाहिए था, इसके जरिए वो अपनी सरकार की पाँच साल की रूपरेखा बताते। वो बताते कि आने वाले समय में सरकार की क्या प्राथमिकता रहेगी और जो वादे उन्होंने किए वह उन्हें कैसे पूरे करेंगे। लेकिन मुझे बड़ा खेद है कि सरकार ने इस अवसर का प्रयोग सिर्फ कांग्रेस को कोसने के लिए किया। जी हाँ, sachin pilot ने भजनलाल सरकार पर यह तरीके से जुबानी हमला किया है। उन्होंने कहा कि लेकिन मुझे बड़ा खेद है कि सरकार ने जिस तरीके से इस अवसर का प्रयोग कांग्रेस को कोसने के लिए किया। उन्होंने कहा कि कहीं ना कहीं लगता है कि बीजेपी अभी भी चुनावी मोड में ही है। जनता ने विश्वास करके एक बहुमत की सरकार बनाई थी, लेकिन गवर्नर साहब बाध्य हैं कि कैबिनेट जैसा लिख कर देगी वैसा भाषण होगा। sachin pilot ने कहा कि सरकार को एक महीना हुआ है, आकलन करना बहुत जल्दबाजी होगा। उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार ने दो करोड़ नौकरियों की कहा था, दस साल में बीस करोड़ रोजगार होने थे, उल्टा बिना नोटिस के पाँच हजार बच्चों की नौकरी छीनी, वो सिर्फ इसलिए कि योजना का नाम राजीव गांधी से था। मुझे नहीं लगता सरकार अपने वादे पूरे कर पाएगी। अब इंडिया गठबंधन बना है, ये मजबूत गठबंधन है। गठबंधन में लगातार सीट शेयरिंग पर चर्चा हो रही है। ये गठबंधन चुनाव में अच्छा प्रदर्शन करेगा। पायलट ने राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा पर ही प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि राहुल गांधी पूर्व से पश्चिम तक यात्रा निकाल रहे हैं। मणिपुर वो राज्य है जहां हिंसा हुई, शोषण हुआ, वहां डबल इंजन सरकार है, लेकिन कोई नहीं गया, लेकिन राहुल गांधी गए, उन्होंने यात्रा निकाली। अब जनता समझ गई है कि कौन लोग हितैषी हैं और कौन जज्बाती मुद्दों से वोट बटोरने का काम कर रहे हैं। साथ ही उन्होंने कहा कि छत्तीसगढ़ में तीन दिन का दौरा करके आया हूं, वहां कांग्रेस का वोट प्रतिशत उतना ही है। sachin pilot ने कहा कि उम्मीद थी कि वहां हमारी सरकार बन जाएगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि कांग्रेस का लोकसभा चुनाव में छत्तीसगढ़ सहित सभी राज्यों में अच्छा परफॉर्मेंस रहेगा। लेकिन भजनलाल सरकार के खिलाफ जिस तरीके sachin pilot के तेवर नजर आ रहे हैं, साफ उनको नजर आ रहा है कि कहीं ना कहीं भजनलाल सरकार को गिराकर कांग्रेस की सरकार को दोबारा बनाने का सपना पायलट देख रहे हैं। बने रहे चैनल के साथ, बहुत बहुत धन्यवाद।